साथियों, भारत की जो सभ्यता है, उस सभ्यता में पशु हो या पक्षी हो, हमेशा उन पर दया की गई है। पक्षियों को लोग दाना खिलाते हैं, जानवरों को खाना खिलाते हैं, उन पर दया करते हैं और उनको एक पवित्र रूप से देखते हैं, उन पर हिंसा नहीं करते। चिड़ियों के लिए घरों में लोग पानी रखते हैं, चिड़ियों पे उनको किसी न किसी देवी और देवता से जोड़ दिया गया है। आपने देखा होगा कि आज भी घरों में पैरेट को यानी तोता को कितने प्यार से रखते हैं, उसे अपने घर का सदस्य समझते हैं, उसकी तमाम तकलीफों को समझते हैं। साथियों, हमने अपने पक्षियों को किसी न किसी देवी देवता से जोड़कर उसे देवी देवता का ही स्वरूप रख दिया। आउल अर्थात उल्लू, इसको हमने माँ लक्ष्मी से जोड़ दिया और माँ लक्ष्मी से जोड़ करके उसे एक पवित्र स्थान दिया। साथियों, हमने हंस को माँ सरस्वती से जोड़ दिया और उसे एक अपना पवित्र स्थान दिया। साथियों, पशुओं और पक्षियों को कभी हिंसा का स्वरूप भारत ने नहीं अपनाया। यही हिंद की सभ्यता है। इन्हीं शब्दों के साथ धन्यवाद।